आपकी किस्मत सिर्फ और सिर्फ आपके अपने हाथ में है, पूरी तरह से आपके अपने हाथ में है, और किसी के हाथ में नहीं है, किते लोग मानते हैं यह बात सच है, सब मानते हैं, सब जूटे हैं, सब जूट बोल रहे हैं, कहां मानते हैं, हम बाते तो कुछ और करते हैं, उसकी किस्मत अच्छी है, मेरी किस्मत बुरी है, अरे मेरे साथ ये क्यों हो गया, मेरे साथ में वो क्यों हो गया, ऐसा क्यों हो रहा है, वैसा क्यों हो रहा है, ये चीज बदल क्यों नहीं रही है, मैं आपको एक सिंपल सा एक्जाम्पल देता हूँ, दो घर हैं आमने सामने, एक है छोटा सा फ्लाट, वन बीएच के, मिदल क्लास फैमिली और उसमें एक बच्चा रहता है, दूसरी तरफ, उनी फ्लाट के सामने एक बहुत बड़ा बंगला है, एक यूज हाउस, बहुत बड़ा, वहाँ पर एक बिलेनेर का बच्चा रहता है, मतलब कि आरब पती, खरब पती आदमी है, उसका बच्चा है, तो जब उस रड़क के बीच में खड़े हो करके, हम इधर देखते हैं, उस बच्चे को, और फिर इधर देखते हैं, एक तरफ से बच्चा जा रहा है, स्कूटर के उपर अपने पापा के साथ में बैट करके, एक तरफ से वो बच्चा जा रहा है, बड़ी सी Mercedes में, वो भी S क्लास, ऐसी वैसी नहीं, सामने एक शौफर है, पीछे वो मज़े से बैठा हुआ है, और स्कूल जा रहा है अपना स्टाइल में, तो सब के माइंड में क्या आएगा एक दम से देखते ही, कि हाँ देखो इसक उसका जो घर है बड़ा सा, उसमें बहुत बड़ी बैलकनी है, वहाँ पर आकर के खड़ हो जाता है, डेली शाम को, दो तीन घंटे के लिए, और उस बैलकनी में खड़े हो कर के भार बच्चों को खेलते है, और वो जो दूसरा बच्चा है, जिसको हम सोच रहेते हैं कि ज बॉल केलते हैं, कुछ न कुछ खेलते हैं, और ये जो बच्चा है, इसकी किसमत अच्छी है, ऐसा दुनिया को लग रहा है, वो वहाँ पर अपनी बैलकनी में खड़े हो करके उन बच्चों को देख रहा है, उसको वहाँ पर जाना अलाउड नहीं है, बिकॉस अप बच्चों के साथ में खेले, नमबर एक, नमबर दो सेक्योरिटी इसूस है, नमबर तीन उसको कहा गया है, आपको घर में ही रहना है, बाहर जाना अलाउड नहीं है, इस तरहे की बहुत सारी रेस्रिक्शन से उसके उपर, वो नहीं जा सकता, उसका मन बहुत आजाने का, बोलता है, लेकिन गरवाले मना कर देता है, तो वो क्या करता है, डेली शाम को आपर खड़े हो करके उन बच्चों को खेलते वे देखता है, और कोई नहीं देख पा रहा है, लेकिन रोज उसकी आखों के अंदर पानी होता है, पच्चे के नजर से एक दुनिया को देखने और वो ही उससे चीन लिया गया, उसके पापा के पास उसके लिए टाइम नहीं है, मम्मी अपना किटी पाटी में बिजी है, फैक्ट है, जिसमें कोई डूट बात यह नहीं है, जैसे पैसा आता है, लाइफस्टाइल अपने भी चेंज होता चला जाता है, टाइम का है असी चिन गई, और वहाँ पर खड़ा ओकर उन बच्चों को देखे जा रहा है और रोई जा रहा है, अंदर से तडप रहा है, कि मुझे खेलना है उनके साथ में, मुझे बाहर जाना है, मुझे किस पिंजरे में कैद कर दिया, सोने का पिंजरा है लेकिन पिंजरा तो है न कैद कर दिया है मेरे को यहाँ पर लाग करके, भार नहीं निकलने दे रहे, मुझे खेलने नहीं दे रहे, यहाला तो ही पड़िया उस बच्चे की, और वो जो दूसरा बच्चा है, वो मज़े से अपनी जिन्दी को चीए रहे, मज़े से, अब बताओ, किस की किसमत उसके घर में एक कमरा है, जो पूरा पूरा खिलोनों से बढ़ा हुआ है, हजारो खिलोने है, और उस मिडल क्लास वाले बच्चे के पास में सिर्फ चार खिलोने है, लेकिन उन चार खिलोनों का उस बच्चे में क्रेज है, उसमें इन हजारो खिलोनों का भी कोई क्रेज न वो जो बच्चा है middle class background का वो भी beach beach में वो उस बड़े घर की तरफ देखता है और उस बच्चे को वहाँ पर खड़ा हुआ देखता है और मनी मन सोचता है कि उसकी किसमत कितनी अच्छी है कितने बड़े घर में रह रह रहा है कि हमारा ऐसा घर क्यो नहीं है हमारे पास ऐसी गाड़ी क्यो नहीं है मेरे पापा के पास में स्कूटर क्यो है Mercedes क्यो नहीं है इतना बड़ा घर क्यो नहीं है घर के अंदर इतनी बड़ी lawn क्यो नहीं है इतने सारे knocker क्यो नहीं है इतने अच्छे कपड़े क्यों नहीं है इतने सारे टॉइस क्यों नहीं है अब किसकी किसमत अच्छी है किसकी बुरी है पकड़ो इस चीज को जहां में जा रहा हूँ ध्यान से देखो ध्यान से देखो दोनों की अच्छी है और दोनों की बुरी है जिस वक्त हम उन चीजों की तरफ देखते हैं जो हमारे पास में नहीं है और हम चाहते हैं तो हमारी किस्मत बुरी होती है और जब हम उन चीजों की तरफ देखते हैं जो हमारे पास में है उस मुमेंट में हमारी किस्मत अच्छी होती है यह पल-पल का खेल है एक एक सेकिंड में किसमत बदल रही है और किसकी वज़े से बदल रही है इसकी जड़ क्या है हमारे अपने ही डिजायर्स हमारे अंदर जो डिजायर्स शुपे होए है वो है सारी की सारी जड़ तो अगर हमें अपने डिजायर्स को बदलना आ जाए तो क्या होगा किसमत बदल जाएगी अब मैं आपको एक रियल लाइफ एक्जाम्पल देता हूं उसके लिए मुझे एक वोलेंटेर चाहिए यहां पर स्टेज पर जिसका किसी लड़की के साथ या किसी लड़के के साथ में बहुत सीरियस अफेर चल रहा हूँ और यहां पर जागर कि वो थोड़ा बट शेयर करने में उनको प्रॉब्लम ना हो कौन आना चाहेगा आप अना चाहेंगे आज़ो किया नाम है आपका अगस्तिन तो आपका लड़की के साथ अफेर है लड़के के साथ है यार फस्क्यों रहों पूछ लेना ठीक रहता है तो ऑगस्तिन क इतने टाइम से चल रहा है अपका अफेर साथ माचाल साथ तीन साल से तो आप इमाजिन करों सिर्फ इमाजिन करना है रियालिटी नहीं है कि कल वह आपको डूम कर देती है एक है इमाजिन करों दुनिया में कुछ भी हो सकता है तो सकता आपसे बेटर कोई मिल जाए उनको उसकता है मैं दोनों के बीच में आ जाओं तो वह आपकी अच्छी किसमत होगी या बुरी किसमत होगी सोच के बोलना ऐसा नहों यह वीडियो देखने के बाद में सच में डंप कर दें आप यह आपी बोलोगे जो बोलोगे मैं कुछ नहीं बोलेगा बताओ अराम सोच वसकी और के लिए इनको कल डंप कर दे मतलब के छोड़ दे तो ये इनकी अच्छी किसमत है बुरी किसमत है मैं बस सिकना सा पूछ रहा हूँ आप लुग मत बोलो आपको कोई डंप नहीं कर रहा है इनको कर रहा है इनको बोलने दो हा बताओ गर आप्स जाएंगे तो क्या अगर मुझसे इतनी ही प्रॉब्लम है तो मुझे छोड क्यों नहीं तेटे सब्सक्राइब आप बीच्ट और अच्छी एंग एक जीत हो लिए है आप इसने एक जीत पॉलिए है आपके जो विदा है अच्छे केरे वह जो अच्छे कि रही है और रीजन्स बताओ, अच्छी किसमत के भी और बुरी किसमत के भी मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, देखो, ध्यान से देखना जहां इनका ध्यान गया, पॉजिटिव की तरह किसमत अच्छी हो गई जहाँ ध्यान गया negative के ओपर कि अम मैं क्या करूँगा साड़े तीन साल से हम साथ में थे मैं एकदम से अलग हो गया तो यह अंदर से टूट जाएंगे अंदर से टूट जाएंगे बिखर जाएंगे पूरी तरीके से देवधास बन जाएंगे शुरू हो जाएंगे डेली लवली-लवली होता है होता है लोगों के साथ में तो यह है एक एक एक्स्ट्रीम दूसरी एक्स्ट्रीम क्या है जैसे ही आपने इस situation की positive side को देखा आप क्या हो रहे हो अंदर से कम्जोर हो रहे हो strong हो रहे हो देखो लाइफ में कभी भी यह मत सुचना मुझे सिर्फ पॉजिटिव देखनी है पॉजिटिव भी देखो और नेगटिव भी देखो लेकिन चूज करो पॉजिटिव यह करना है तो आपने नेगटिव पॉइंट नहीं बताया भी तक मतलब उनसे अलगोने का कोई नेगटिव पॉइंट नहीं है अच्छा कोई चांस ही नहीं है बहुत बढ़िया लेट्स किव बिग एंड फर इन यह जो फंड अभी मैंने डिसक्स किया आप लोग के साथ मैं कि एक सिचुवेशन की हम नेगटिव साइट भी देख सकते हैं पॉजिटिव साइट भी इसी सेम फंडे को आप कहीं पर भी लगा जो अपने उपर लगाओ हर इंसान के अंदर इस पूरी दुनिया में कुछ स्ट्रेंज होती हैं कुछ वीकनिस होती हैं क्या कोई एक भी ऐसा इंसान है इस ओडिटोरियम में या ओडिटोरियम छोड़ो पूरी दुनिया में जिसके अंदर स्ट्रेंज तो हो वीकनिस ना हो और जब भी हमारा ध्यान अपनी वीकनिस की तरफ होता है तो हमारी किस्मत पूरी होती है आस्मान में एक पंची उड़ रहा है जब तक वो उड़ रहा है मज़े से तब तब कोई प्राब्लम नहीं है क्योंकि वो उसका बेसे नेच्वर है उसने मचली को पानी में तेरते ह मैं इसके जैसा क्यों नहीं हूं और मचली उसको देखकर के हम उड़ क्यों नहीं पारी जिस आदमी को देख करके आप सोच रहे हो ना किसी 50 साल के आदमी को कि यार क्या लाइफ है बिजनस क्लास में ट्रेवल कर रहा है बड़िया से बड़िया गाडियां है इतना बड़ा बिजनस है इतना ये है इतना वो है वो पता है क्या सोच रहा है उस समय आपको देख करके अगर आपकी एज है मेभी 20-25 साल आप एक स्टूडेंट हो आपको देख करके वो मनी मन सोच रहा है कि काश मेरे सर पे भी ये बाल होते है कि काश मेरे अंदर भी इतनी एनर्जी होती इतना excitement होता जो इसके अंदर है काश मेरे भी ऐसे दोस्त होते है काश मेरी भी ऐसी life होती काश मैं वापिस से उस time में चला जाओ जब भी वो ऐसा कुछ सोच रहा है तो उसकी किस्मत खराब है और जैसी उसने ध्यान दिया कि मेरे पास में क्या है business है तो इस business को पूरी इमानदारी के साथ करूँ पूरे passion के साथ करूँ जो employees है उनके बारे में सोचूँ इस दुनिया के बारे में सोचूँ clients के आपे एनला है कि अगर आपकी इंसान की लीफ सी तोड़ी सी बेटर बना दी ना समझ जाओ आपकी जिन्दगी का मकसद पूरा हो इसके अलावा कुछ नहीं है कितने लोग married हैं आपर married है अब देखो कितना असान है यह चीज समझना कि जहां आपने अपनी वाइफ की बुराईयां देखने शुरू करी बुराईयां हैं उसके अंदर है है या नहीं है है ऐसे आप हस रहे हो है सब के अंदर है और पता नहीं कितनी है पता नहीं कितनी है जहां आपका ध्यान अपनी वाइफ की बुराईयों की तरफ गया आपकी किसमत फूट गई लोग समझ नहीं पारे खेल को लोग समझ नहीं पारे वो पता है क्या सोच रहे हैं कि अगर मैं उस सामने वाले बंदे की तारीफ करूँगा या उसकी अच्छाईयों का देखूँगा तो उसमें उसका फाइदा है समझो बारी की से समझो आप उस पे एहसान नहीं कर रहे हैं उसकी अच्छाईयां देख करके आप अपनी किस्मत को अच्छा कर रहे हैं उसकी अच्छाईयां देख करके उसकी अच्छाई देखने से उसकी किस्मत तो بعد में अच्छी होगी समझो आपकी जिन्दगी में तो यसी खुशी आएंगी आपको अच्छा लगेगा, आप रिलाक्स हो जाओगे, आपके अंदर से गुस्सा निकल जाएगा, आप शान्त हो जाओगे, आप खुशी से जूम उठोगे, फिर आपको सब कुछ positive positive दिखने लग जाएगा, thought process है ना, जहां direction दे दी, thoughts तो बहीं चलने लग जाएगे, जहां मैं आपको यह नहीं कह रहा कि आप positive देखो, मैं को नहीं होता हूं बोलने वाला, मुझे क्या फर्क पड़ता है, मुझे क्या फर्क पड़ता है, आप देखो ना negative, देखो, बस मैं आपको reality बता रहा हो, reality क्या है, कि अगर आपने एक साल तक, किसी दूसरे इंसान की negative qualities को द देखोगे, एक साल तक, दो साल तक, दस साल तक, या पूरी की पूरी जिंदगी, तब तक आपकी किस्मत फूटी हुई है, बिकार है, किस्मत खराब है, अपने अंदर जाग करके देख लें आपको समझ आ जाएगा, और जहां एक सेकिंड लगेगा, आपको एक सेकिंड, तस साल बाद आप जाग गए, एकदम से मेरी ये वीडियो देखी और आपको एक हेल समझ आ गया, अच्छा, इसका मतलब मेरी किस्मत भार किसी सिचुएशन पर डिपेंड नहीं कर रही, मेरे अपने नजरिये पर डिपेंड कर रही है, तो मैं क्यों ना बदलू अपने आप थी, एक सेकंड में आपकी किस्मत अच्छी हो गए, एक सेकंड में, आपकी किस्मत सिर्फ और सिर्फ आपके अपने हाथ में, जिस वक्त उन चीजों की तरफ देखते हैं, तो हमारे पास में नहीं है, तो हमारी किस्मत पुरी होती है, और जब हम उन चीजों की तरफ देखते हैं जो हमारे पास में है, उस मुविंट में हमारी किस्मत अच्छी होती है, ये पल-पल का खेल है, आस्मान में एक पंची उड़ रहा है, उसने मचली को पानी में तैरते हुए देखा और वो मचली बंदे की पुशिश करें, और मचली भी उसको देखकर की है, ये अच्छाई देखने से, उसकी किस्मत तो बाद में अच्छी होगी, पहले आपकी खुद की किस्मत अच्छी होगी, अगर आपने एक साल तर अपने फेलियर्स को देखते रहें, और उसकी पॉजिटिव साइड को नहीं देखा, तब तक किस्मत खराब है, और जहां दस साल आप जाग रहें, इसका मतलब मेरी किस्मत भार किसी सिचुएशन में डिपेंद नहीं कर रहीं, मेरी अपने नजरिये पर दिपेंद रही है, तो मैं क्यो न बदलू अपने नजरिये को, मैं बदल रहा हूँ, मैंने पोजिटिव चूज़ किया, तो दस साल तक आपकी किस् पुरी होती है